दोस्तों, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर थोड़ा भी ब्लॉग्गिंग के फील्ड में इंटरेस्टेड हैं तो ये वीडियो आपके बड़े काम की हो सकती है। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि जब भी आप जो है अपने ब्लॉग के लिए होस्टिंग चूज करते हैं तो क्या आपके दिमाग में ये चलता है कि आपको जो होस्टिंग लेना है वो कौन सा लेना है? और ये सिर्फ ये नहीं, शेयर्ड, प्रीमियम ये सब या शेयर्ड हो गया, डेडिकेटेड, इसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ अगर आप शेयर्ड होस्टिंग में भी अलग-अलग प्लान होते हैं तो आपके ब्लॉग के लिए कितना जीबी RAM होना ज़रूरी है, कितना ट्रैफिक हैंडल करेगा, ये सब सवाल आपके मन में बहुत सारे चलता रहता होगा। और ये सवाल अगर चल रहा है तो ऐसे में ये वीडियो पाँच से दस मिनट का होने वाला है, लेकिन बड़े काम का होने वाला है। वीडियो को पूरा देखिए, फ़ायदा उठाइए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय और आप देख रहे हैं AS Informer. एक्चुअली मैं आपको कुछ ज़रूरी बात बताना चाहता हूँ। रीज़न ये है कि जब भी अगर आप Web Hosting लेने जाते हैं ना भाई साहब, मतलब एक तो इतने Web Hosting प्रोवाइडर हो गए हैं कि लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि किसको ले किसको ना ले। इसीलिए मैंने आपको बोला था ना कि मैं रेगुलरली जो पॉपुलर Web Hosting कंपनियां हैं उसको जो है यूज करूंगा पर्सनली, अपने पैसा खर्च करके टेस्ट करूंगा, इसके बाद आप लोग को रिकमेंड करूंगा कि वो लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अब यहाँ पे ये होता है कि अगर स्टार्टिंग ब्लॉग कर रहे हैं तो मैं कभी नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा पैसा आप लगा लीजिए, मतलब कि साल में जो है आठ हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार रुपया लगाइए, ये तो मैं कहूँगा ही नहीं। समझे क्यों? क्योंकि आप blog start कर रहे हैं पैसा कमाने के लिए, मेन पर्पस हो सकता है, मैक्सिमम चांस हो सकता है अस्सी से नब्बे परसेंट लोगों का पर्पस होता है कि वो ब्लॉग सेटअप करे और उस ब्लॉग से एज ए बिजनेस या एज ए करियर ऑप्शन बना करके उससे पैसा अर्न कर सके। और अगर आप मान लीजिए पैसा लगाए, आप जो है बहुत कॉस्टली वाला Web Hosting ले लिए, लेकिन इसके बाद आपके ब्लॉग पे ट्रैफिक नहीं आया तो वो तो एक साल बाद तो बेकार हो जाएगा ना, आपका रिसोर्स तो किसी काम का रहेगा नहीं। तो ऐसे में क्या फ़ायदा कि ऐसे सर्विस को ले सकें। ऐसे में आपको मैं रिकमेंड हमेशा करता हूं कि शेयर्ड होस्टिंग लीजिए। शेयर्ड होस्टिंग हमेशा सस्ता पड़ता है। शेयर्ड होस्टिंग के बारे में ऑलरेडी जानते होइएगा, नहीं जानते हैं तो मैं शेयर्ड होस्टिंग मीनिंग से रिलेटेड जो है एक वीडियो बना चुका हूँ। एक चीज़ मैं आपको कहना चाहता हूँ, अगर आप ब्लॉगिंग के फील्ड में बहुत सारे कन्फ्यूजन होंगे और जिसके रिगार्डिंग ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका रहूँगा, तो आपको क्या करना है, देखना है वो वीडियो बन चुका है या नहीं बन चुका है। यूट्यूब पे क्या करना है, अपना जो सवाल है वो इसके आगे AS Informer लगा करके सर्च कर लीजिएगा। अगर वीडियो अवेलेबल होगा तो आपको ज़रूर दिख जाएगा, राइट। चलिए, यहाँ पे मैंने आपको बताया कि शेयर्ड होस्टिंग लेना चाहिए, लेकिन अगर शेयर्ड होस्टिंग की बात करते हैं तो हर एक कंपनियां अपने शेयर्ड होस्टिंग पे कम से कम तीन प्लान ज़रूर देती हैं।
तीन प्लान में क्या होता है, एक स्टार्टिंग देंगे, एक सबसे हाई वाला देंगे और एक मीडियम देंगे। नाम कुछ भी रख सकते हैं, हर एक कंपनी अलग-अलग नाम रखती है। अब उसमें होता क्या है, मैं अगर एग्जांपल लेता हूँ, ये बराबर रेगुलरली होस्टिंगर की बात करता हूँ, तो चलिए इसी का एक एग्जांपल लेता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। इसका बेसिक प्लान क्या है, बेसिक प्लान है उनसठ रुपये महीना। इसके बाद है मीडियम प्लान जो है, शेड होस्टिंग में बात कर रहा हूँ, मीडियम में है एक सौ उन्नीस रुपये महीना। और अगर इसका मैं बात करता हूँ कि शेड होस्टिंग में सबसे ऊपर वाला, तो वो है दोस्तों दो सौ उन्नीस रुपये महीना। अब इसमें अगर कंपेयर किया जाए तो बहुत सारे कंपैरिजन हैं, लेकिन यहाँ पे सबसे जो मेन पॉइंट मैं कह रहा हूँ वो है RAM की बात। RAM की बात करते हैं तो सबसे नीचे वाले में दो सौ छप्पन एम बी मिलेगा, इसके बाद पाँच सौ बारह, इसके बाद एक जी बी। इसके ऊपर जो भी प्लान आप लेते रहेंगे उसके अनुसार आपको मिलता रहेगा, नो डाउट। लेकिन यहाँ पे एक मेरे व्यूअर ने कमेंट किया था, उनका कमेंट बहुत ही बढ़िया था कि अगर वो मीडियम वाले प्लान लेते हैं तो वहाँ पे पाँच सौ बारह एम बी का RAM रहता है, क्या इतना होना ज़रूरी है? और ये जब आप ब्लॉग सेटअप करेंगे तो आपके दिमाग में भी आएगा या आया हुआ होगा, या आने वाले समय में जब फेस करिएगा तब सोचिए यार इसका जवाब कहाँ मिलेगा। चलिए मैं आपको दे देता हूँ। सबसे पहली बात, आपने आज ब्लॉग सेटअप किया, आपके ब्लॉग पे कितना ट्रैफिक आ जाए, क्या ये गारंटी देते हैं कि आपके ब्लॉग पे छः महीने के अंदर, या छः महीने छोड़ दीजिए, अ, मतलब कि इस पूरे साल के अंदर जो है इतना ज़्यादा ट्रैफिक आ जाए कि आपका ब्लॉग हैंडल नहीं कर पाएगा? अगर इसकी गारंटी देते हैं या अपने आप को लेते हैं एज ए चैलेंज के रूप में, या आपको लगता है कि पहले से ऑलरेडी सारे स्किल को ट्रेंड हो मतलब हो चुके हैं, स्किल सीख चुके हैं, अगर वो सिर्फ आपको सेटअप करना है और रन करना है और काम हो जाएगा, मतलब पुराना आपके पास एक्सपीरियंस है, तो ऐसे कंडीशन में मैं कभी नहीं कहूँगा कि आप सस्ता प्लान lijiyega। आप हमेशा वो प्लान लीजिए जिससे कि आपको बाद में दोबारा से जो है मतलब कि तकलीफ़ ना हो कि यार कम प्लान वाला ले लिए और इसके बाद अपग्रेड करने की नौबत आ जाएगी। मैं पहले ही बोल देता हूँ, देखिए यहाँ पे क्लियर कट अगर मेरे से सवाल का जवाब पूछिएगा तो मैं कहूँगा कि अगर आपके पास पैसा है, मान लीजिए कि दो सौ नहीं तीन सौ रुपये महीना भी होता है, बारह महीने का थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ होता है, मतलब ओवरऑल होता है कि मैं पूरे साल का बजट लेके चलता हूँ कि अगर पाँच हज़ार रुपया आप ब्लॉगिंग के फील्ड में लगा सकते हैं और चाहते हैं कि पाँच हज़ार रुपया से पचास हज़ार रुपया निकाल सके सीरियसली, तो मैं आपको कहूँगा कि आप हमेशा थोड़ा ढंग का और थोड़ा कॉस्टली भी पड़ जाएगा लेकिन बढ़िया प्लान लीजिए। मतलब क्या, कम से कम जो है एक जी बी RAM वाला प्लान ज़रूर lijiyega।
रीजन रीजन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जब ब्लॉग सेटअप कीजिएगा तो हो सकता है कि आपके ब्लॉग पे ट्रैफिक ना हो, लेकिन आपके पास अगर स्किल है और आप अगर मान लीजिए इस रेस में कहीं ना कहीं फिट बैठ गए ब्लॉग्गिंग के फील्ड में, तो आपके ब्लॉग पे ट्रैफिक आना शुरू हो जाएगा। और ट्रैफिक को हैंडल करने के लिए आपका जो सर्वर है, जो होस्टिंग है, उसका रिसोर्स जो है रिस्पॉन्सिबल पूरा होता है। अब ऐसे में अगर RAM कम रहेगा तो पूरे ट्रैफिक को हैंडल नहीं कर पाएगा। रही बात कि ये पाँच सौ बारह एम बी, दो सौ छप्पन एम बी, ये सब जो होता है ये किसके लिए है भाई साहब? ये उसके लिए है जो पहली पहली बार ब्लॉग्गिंग के फील्ड में आए हैं और उनको मालूम है कि उनको एक साल दो साल जो है सिर्फ सीखना है। या ऐसे लोग आते हैं जो मतलब वेबसाइट बनाने का काम करते हैं, उनके पास क्लाइंट है, क्लाइंट है और जानते हैं कि उनका वेबसाइट जो है मतलब कि महीना में एक बार खुल गया ना तो बहुत हो गया। तो ऐसे लोग आते हैं, ये सस्ता प्लान लेते हैं और इसके बाद वो अपने क्लाइंट का जो वेबसाइट बना देते हैं। मैं कभी ब्लॉग्गिंग के लिए ये रिकमेंड नहीं करूँगा अगर सीरियस ब्लॉग्गिंग कर रहे हैं कि पाँच सौ बारह एम बी RAM लीजिए या दो सौ छप्पन एम बी RAM लीजिए। अब कहिएगा कि यार दूसरा कंपनी, तो मैं आपको एक बात बताऊँ यार, मैं देख रहा हूँ बहुत कम ऐसे कंपनी होते हैं जो एक एक इन्फॉर्मेशन ट्रांसपेरेंसी के साथ अपने यूजर को देते हैं कि भाई आप ये प्लान ले रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, आपके बदले ये रिसोर्स मिल रहा है। क्योंकि मैक्सिमम कंपनी क्या करती है, कुछ इन्फॉर्मेशन दे देती है। क्या इन्फॉर्मेशन देगी? एक वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं, डिस्क स्पेस क्या है, ट्रांसफ़र मतलब कि बैंडविड्थ कितना देगा, RAM का मतलब RAM को डिस्क्लोज ही नहीं करता है, RAM के बारे में कोई बताता ही नहीं है। लेकिन मैं ये कंपनी देख रहा हूँ कम से कम ट्रांसपेरेंसी के साथ बता तो रही है कि हाँ भाई आपको इतना मिलेगा, आपको अगर ये नहीं है थोड़ा सा बढ़ा लीजिए। मैं बात कर रहा हूँ दो सौ उन्नीस रुपये मान लीजिए महंगा लीजिए, अगर अगर शेयर्ड होस्टिंग की बात करते हैं तो। लेकिन बिलीव मानिए कि अगर आप सिंपल अगर ये दो सौ उन्नीस वाले प्लान को भी ले लेते हैं, इसको मान लीजिए कि अगर शॉर्ट टर्म के लिए एक साल के लिए तो थोड़ा सा कॉस्टली पड़ जाएगा, लेकिन फिर भी तो यार आपको बेनिफिट है ना, क्योंकि आपका अच्छा रिसोर्स मिल रहा है, एक जी बी RAM मिल रहा है, काफ़ी है स्टार्टिंग ब्लॉग के लिए। अब आपको ये समझ में आ रहा है ना कि आपको पाँच सौ बारह एम बी लेना चाहिए, एक जी बी लेना चाहिए। सिंपल, अगर आप सीरियस हैं एक जी बी वाला ले लीजिए, पैसे को नहीं देखिए क्योंकि आपको पैसे कमाना है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं यार पता नहीं होगा नहीं होगा कैसे होगा, तो मैं कहूँगा कि फिर इतना पैसा मत फंसाइए, आप जो है पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह से नीचे मत lijiyega। समझ में आया? और कोई सवाल है? सवाल होगा नीचे कमेंट में लिख दीजिएगा। अगर लगे काम का मेरा वीडियो होता है ना और सीरियसली लगता है आपको कि मेरे वीडियो से आपको फ़ायदा मिलता है, तो आप मुझे सपोर्ट करिए वीडियो को लाइक करके। और अगर लगता है कि आपके सर्किल में भी होस्टिंग से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड हैं, तो उनको शेयर कर सकते हैं।